आज पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद की अध्यक्षताव में वन नेशन वन इलेक्षन पर उच्च इस तरीय समिती ने राष्ट्रपती द्रोपती मुर्मु को एक साथ चुनाव पर अपनी रेपोर्ट सौपी इसके लिए समीती ने राश्ट्रपती भवन में राश्ट्रपती द्रौपती मुर्मू से मुलाकात की इस मुलाकात के दोरान केंद्रिय ग्रह मंतरी अमिच शाह समेत अन्य मंतरीगड भी मौजूद रहे समीती ने अपनी रिपोर्ट में लोकसभा और राजे विधान सभाओं के लिए एक साथ चुनाव कराने की शिफारिश्ट की जिसके बाद सौधिनों के भीतर एक साथ इस्थानी ये निकाय चुनाव कराने की शिफारिश्ट की गई इस मुलाकात के बाद ही देश की विभिनराजनी तिक पार्टियों में बयान बाजीश चुरू हो गई है कॉंग्रेस नेता जैराम रमेश ने वन नेशन वन इलेक्षन का विरोध करते हुए प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी पर प्रहार किया वहीं भी जेपी नेता नलिन कोली ने इस कदम की सराहना करते हुए वन नेशन वन इलेक्षन के फायदों के बारे में बात चीज़ की पूर राष्ट्रपती जी, कोविन जी और उनकी समिती ने जो रेकमेंडेशन रखा है वो स्वागत योग्य है इस देश में 1951 से कई सालों तक एक साथ ही चुनाव होते थे मानने ये प्रधान मंत्री जी नरेंदर मोधी जी ने भी तो इस बात को कई बार रखा है पर एक साथ चुनाव होंगे तो जो प्रशासिनिक लोग है, जो राजनितिक लोग है वो उस चुनाव के लिए लगे रहते हैं उसके बाद 5 साल तक काम कर सकते हैं अभी तो अलग-अलग समय पे चुनाव होते हैं तो खिच जाते हैं पैसे बचता है और जो नीतियां है वो नीतियां जो है बिना कोई रोक के क्योंकि चुनाव जब होते हैं बीच बीच में जैसे पहले लोग सभाका हो गया या विदान सभाका उसके बाद हुआ तो उस पीरियड में मॉडल कोर्ड ऑफ कंड़ाक लग जाता है कई चीज़े होते हैं तो ये एक स्वागत योगिया बात है इसका राजनिति करन करन नहीं हो सकता है नहीं होना चाहिए हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकोन को दबाए